Motherson Sumi limited के अंदर प्रीवियस टाइम में आप सभी को मैंने बता दिया था दोस्तों, Motherson Sumi के अंदर होल्ड करना अभी के लिए सही नहीं है, क्योंकि इस स्टॉक में सॉलिड ग्रीन कैंडल्स के बाद loose green candle loose green candles बन रही हैं। इधर हम लोग 170 के ही टारगेट लेके चलेंगे। अगर एक बार ऊपर लेवल पे आरएसआई भी लग गया, अबव 70 जाते हुए दिखा, इसमें डेफिनेटली रिवर्सल ट्रेंड आएगा। और एमएसीडी जो ग्रीन में सॉलिड कैंडल बना रहा है, लूज कैंडल बनाते हुए फिर से डेफिनेटली क्लब करेगा, क्योंकि जो स्टॉक 120 से लेके 170 तक बढ़ा है, इसके अंदर 100 से 100 परसेंट, हंड्रेड से 200 परसेंट आपको करेक्शन देखने को मिलेगी। ये बात मैंने डिटेल ही बता दी और एक करेक्शन धीरे धीरे लेगा, ये बात भी बता दी। अब देखिए जैसा मैंने बताया उसके अंदर 90% के हिसाब से क्लब हो चुका, धीरे धीरे जाता हुआ स्टॉक अभी भी ऊपर लेवल पे सस्टेन कर रहा है और ब्रेक करने वाला है दोस्तों Motherson Sumi. तो मैं आपको अभी भी सजेस्ट कर रहा हूँ कि स्टॉक में होल्डिंग मत रखिए, स्टॉक में एग्जिट करके चलिए। स्टॉक रिवर्सल जाता हुआ ग्रिप मिला तो फिर से आप बाइंग कर सकते हैं, इसके अंदर कैपिटल रोटेट कर सकते हैं। तो बाइंग लेवल क्या होगा, नेक्स्ट टारगेट्स क्या होंगी, आज के वीडियो में कैंडल चार्ट एनालिसिस करते हुए आप सभी को डिटेल बताने वाला हूं दोस्तों। तो चलिए आगे बढ़ जाते हैं। Hello everyone, मैं हूं मोहम्मद सोहेल, आपके सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूं Motherson Sumi सिस्टम्स लिमिटेड के ऊपर। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए। Motherson Sumi के ऊपर दोस्तों मैंने वीडियो अपलोड कर दिया था 14 दिसंबर को। 14 दिसंबर को मैंने वीडियो अपलोड कर दिया था, उसमें मैंने टारगेट्स दिए थे सेवन वन सेवेंटी। आगे बढ़ते हुए आप एंट्री लेंगे, रिवर्स जाता हुआ 140 पे एंट्री करेंगे, 120 पे एवरेज स्ट्रेटेजी मेंटेन करेंगे। उसके बाद वो लेवल हमें कहीं पर भी देखने को नहीं मिली। उसके बाद 21 दिसंबर 2020 के दिन जो रिवर्सल रिकवरी देखने को मिली, इधर भी हमें एंट्री देखने को नहीं मिली। 22 दिसंबर के दिन स्टॉक 140 लेवल पकड़ा था दोस्तों। इस 140 लेवल में जो भी एंट्री करे हैं मेरा वीडियो देख के 170 लेवल पे आप सभी प्रॉफिट बुकिंग करे होंगे। जो प्रीवियस टाइम मुझे 110 से फॉलो कर रहे हैं, जब मैं वीडियो पिछले 3 से 4 महीनों से अपलोड करते हुए आ रहा हूं, जो भी मुझे फॉलो करे होंगे वो सभी 170 लेवल पे प्रॉफिट बुकिंग करे होंगे। और मेरे पास 3 से 4 रीजन है दोस्तों आप सभी को 170 Motherson Sumi के अंदर एग्जिट कराने का। वो 3 से 4 रीजन यही है। पहला रीजन मैं आपको बता रहा हूँ, स्टॉक के अंदर नो मूवमेंट है और स्टॉक में जो फाइनल ब्रेकआउट देखने को मिला, स्टॉक उसे अभी तक रिकवरी नहीं लिया है और आगे बढ़ता हुआ स्टॉक वही हमारा 140 का सपोर्ट पकड़ के अपर ट्रेंड रिकवरी करता हुआ 190 लेवल देना चाहिए, जो स्टॉक अभी तक नहीं दे रहा है और ऊपर लेवल पे कंसोलिडेशन कर रहा है, जो बहुत गलत है। ठीक है, ये पहला रीजन है। दूसरा रीजन ये है, already RSI upper trend line जा रहा है, बस ओवरबॉट जोन ओवरबॉट जोन में जा रहा है। ये कभी भी ऊपर लेवल टच करके ब्रेक करके चले जाए 190 जाएगा, पर ये अभी तक टच नहीं कर रहा है, पिछले एक महीने से हमें सता रहा है। ये दूसरा रीजन है कि स्टॉक के अंदर मूवमेंट नहीं है।
तीसरा रीज़न ये भी है मेरा कि स्टॉक में अपर ट्रेंड रैली के बाद जो मूवमेंट देना था वो मूवमेंट के बाद स्टॉक में फिर से नो मूवमेंट आ गया है और स्टॉक में रिवर्सल के लिए जो क्लबिंग हुआ है रिवर्सल रिकवरी ये क्लब करके नीचे जाता हुआ दिखा तो हमें फिर से स्टॉक 140 लेवल तक देखने को मिलेगा। अगर आप मेरे फाइनल 190 लेवल के टारगेट तक ट्रेड करना चाहते हैं 170 फाइनल होने के बाद जो मैं आपको आखिरी टारगेट दे के चल रहा था, अगर आप इस लेवल पर ट्रेड करना चाहते हैं दोस्तों, इस रिवर्सल रिकवरी में नहीं बोल सकते हैं डबल क्लब हो सकता है, क्योंकि स्टॉक में अभी भी ओवर बाइंग चल रही है, पर रीजन नहीं है कि ये ऊपर जा रहा है। अगर एक बार अपर ट्रेंड लाइन ब्रेक कर गया तो स्टॉक में 190 लेवल भी सभी को देखने को मिलेगी, पर stock upper trend line break नहीं कर रहा है। अगर आप इस ब्रेक करने का वेट कर रहे हैं, अगर रिवर्सल जाता हुआ 140 तक का भी आप वेट करना चाहते हैं, स्टॉक में होल्ड करके आप चल सकते हैं दोस्तों। और ये रिवर्सल रिकवरी जारी लग गया तो स्टॉक में सेवन टू फोर्टीन डेज हमारा एमएसीडी के स्ट्रैटेजी के हिसाब से स्टॉक रिवर्सल जाएगा। इस रिकवरी में हमें 140 लेवल भी रिवर्सल में देखने को मिलेगा दोस्तों।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
फोर्टीन जनवरी 2021 थर्सडे Motherson Sumi का क्लोजिंग है 167.25 पैसा। ये मैं टारगेट निकाल रहा हूँ फिफ्टींथ जनवरी 2021 फ्राइडे के लिए। फ्राइडे के दिन आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले। आप मेरे targets and stop loss live market में लेके चल सकते हैं दोस्तों।